कि कांग्रेस के नेता कुछ भी कहे उससे फ़र्क क्या पड़ता है। उनको मालूम है कि सोनिया के दरबार में राहुल लालू जी हैं, वहाँ से जो निर्देश आएगा वही मानना है। यहाँ के नेता के कुछ बड़े बयानवीर बन भी जाएंगे तो उनको जगह नहीं मिलने वाली है। तो पूरी तरह से परिवार की पार्टी बनाया हुआ है राष्ट्रीय जनता दल को, और उस राष्ट्रीय जनता दल के शरण में पूरे महागठबंधन के नेता हैं जिनकी निजी महत्वाकांक्षा के आधार पर वो bihar में राजनीति कर रहे हैं। करते हैं तो अब बचा क्या है? अब तो Tejashwi जी जैसे कहेंगे उठो तो उठो, बैठो तो बैठो, वो वाले स्थिति में है नीतीश कुमार जी। नीतीश कुमार जी मुख्यमंत्री थोड़े हैं, अब तो डमी मुख्यमंत्री के रूप में काम कर रहे
नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation में आपके साथ अभिजीत सिंह। महागठबंधन ने जो bihar में दो सीटों पर उपचुनाव होना है उसका अपने नाम का घोषणा कर दिया है। इसी पे बात करने के लिए हमारे साथ हैं बीजेपी के पूर्व मंत्री नितिन नबीन जी। नितिन नबीन जी, महागठबंधन ने नाम घोषणा कर दिया और उन्होंने जीत का भी दावा किया है।
हैं। कोई भी प्रत्याशी का घोषणा के बाद जीत का ही दावा करते हैं, लेकिन महागठबंधन नहीं है, राजद का उम्मीदवार है। महागठबंधन की अगर सीट के देखते तो एक सीट तो कांग्रेस की थी, तो कांग्रेस को तो फिर किनारे कर दिया राष्ट्रीय जनता दल ने और आईना दिखाने का काम किया, कांग्रेस को फिर से हाशिए पर ढकेलने का काम किया गया। लेकिन कांग्रेस विवश है, उसको मालूम है कि इतने प्रताड़ना के बाद भी हमको रहना लालू जी के शरण में ही है, तो इसलिए कांग्रेस का कोई न सिद्धांत बचा है, न कोई विचार बचा है, न कोई नैतिकता बची है।
लेकिन 2020 में तो अब कांग्रेस लड़ी थी, लेकिन कांग्रेस का भी कहना था कि मेरे पास उम्मीदवार है, तो क्या कांग्रेस को उम्मीदवार नहीं, अ, मतलब आरजेडी माना?
नहीं, कांग्रेस के कहने से क्या होता है, यहाँ के कांग्रेस के नेता कुछ भी कहे उससे फ़र्क क्या पड़ता है। उनको मालूम है कि सोनिया के दरबार में राहुल लालू जी हैं, वहाँ से जो निर्देश आएगा वही मानना है। यहाँ के नेता के कुछ बड़े बयानवीर बन भी जाएंगे तो उनको जगह नहीं मिलने वाली है। और जहाँ तक महागठबंधन की बात है, उस महागठबंधन में महत्वाकांक्षा से पीड़ित लोग हैं, उस सब को अपने लिए सब कुछ चाहिए। आज राष्ट्रीय जनता दल ने के अंदर, परिवार के अंदर रसाकसी है, उसी के तहत आप पार्टी के अंदर देखिए तो किस प्रकार से श्याम रजक जैसे दलित नेता को भी अपमानित किया जा रहा है, प्रताड़ित किया जा रहा है। इसके पहले रघुवंश बाबू के साथ क्या हुआ, अब हाल में जगदानंद बाबू के साथ क्या हो रहा है। तो पूरी तरह से परिवार की पार्टी बनाया हुआ है राष्ट्रीय जनता दल को, और उस राष्ट्रीय जनता दल के शरण में पूरे महागठबंधन के नेता हैं जिनकी निजी महत्वाकांक्षा के आधार पर वो bihar में राजनीति कर रहे हैं। क्योंकि सब हारे हुए हैं, हताशा में हैं, तो कहीं ना कहीं उस ओर ये चुनाव भी जाएगा। और bihar की जनता निश्चित रूप से राष्ट्रीय जनता दल और उसके जो घटक दल हैं, जो उनके महागठबंधन तथाकथित है, ये महागठबंधन पूरी तरह से टूटा हुआ गठबंधन होगा और इस चुनाव में जनता भी उनको सबक सिखाएगी।
क्या लगता है जिस तरह से पार्टी में कहा गया है कि आरजे, Tejashwi यादव ही फैसला लेंगे, तो क्या महागठबंधन में भी Tejashwi यादव ही फैसला ले रहे हैं सब चीज़?
देखिए, नीतीश जी ने अपने आप को जाके समर्पण किया है, वो दिन तो सबको ध्यान में है ना, किस प्रकार नीतीश कुमार मुख्यमंत्री आवास के पीछे के दरवाजे से जाते हैं और राबड़ी देवी जी के पास जाकर क्षमा याचना करते हैं, समर्पण करते हैं। तो अब बचा क्या है? अब तो तेजस्वी जी जैसे कहेंगे उठो तो उठो, बैठो तो बैठो, वो वाले स्थिति में है नीतीश कुमार जी। नीतीश कुमार जी मुख्यमंत्री थोड़े हैं, अब तो डमी मुख्यमंत्री के रूप में काम कर रहे हैं।
तो क्या फैसला ये जो महागठबंधन के प्रत्याशियों का फैसला है, तेजस्वी यादव अपने मन से लिए, मतलब अपने तरह से?
अरे क्यों नहीं लेंगे भाई, जब राज्य का मुख्यमंत्री अपने आप को शरणागत कर दिया तो मुख्यमंत्री कुछ बचा ही नहीं, तो डमी हो गया। अब तो सुपर मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव हैं, चाहे वो गठबंधन का फैसला हो, चाहे पार्टी का फैसला हो, चाहे परिवार का फैसला हो, सारे फैसले अब तेजस्वी यादव लेंगे।
ठीक है, एक लास्ट क्वेश्चन है, जिस तरह से लालू प्रसाद यादव ने अपने भाषण में कहा था कि 2024 में मुरई की तरह उखाड़ फेंकेंगे भाजपा को, इसको कैसे देखते हैं?
देखिए, लालू जी के व्यवहार में और विचार में तो ये चीज़ें रही ना है। वो आम जनमानस को गाजर मूली ही समझते हैं। केवल अपने परिवार के लोगों को उन्होंने सम्मान दिया और परिवार के लोगों को तथाकथित पार्टी में भी और सरकार में भी चीज़ें दिखी हैं कि बेटा लोग ही मिलके छः गो डिपार्टमेंट संभाल रहे हैं, बाकी सारे विधायक लोग क्या कर रहे हैं पता है। तो गाजर मूली की तरह समझने की उनकी आदत पड़ गई है और bihar की जनता को भी वो गाजर मूली समझते हैं, देश के लोगों को भी गाजर मूली समझते हैं जिसको उखाड़ के फेंक देंगे। लेकिन लालू जी ये समय चला गया, ये देश अब नरेंद्र मोदी का देश है, जहाँ पर हर गरीब की चिंता होती है, हर अंतिम व्यक्ति तक विकास की किरणें पहुँचे उसकी चिंता होती है और हर व्यक्ति का सम्मान है इस देश में। आपके नज़र में आम जनता होता है गाजर मूली, हमारे लिए एक एक जनता भगवान के रूप में है, तो हम तो उस रूप में उनकी सेवा कर रहे हैं। और आपको लग रहा है कि हम गाजर मूली की तरह भाजपा को उखाड़ देंगे, हम उन्हीं जनता के सेवक के रूप में काम कर रहे हैं। और हमें उखाड़ने की चिंता छोड़िए, पहले अपने परिवार को, अपने पार्टी को बचाने की चिंता कीजिए।
चलिए, ये थे हमारे साथ पूर्व मंत्री नितिन नवीन जी। उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि हमें उखाड़ने की चिंता छोड़िए, पहले अपने परिवार को संभालिए। इस तमाम खबरों के लिए बने रहे News4Nation के साथ। नमस्कार।